पालक तो आपने कई बार बनाए होंगे, लेकिन आज मैं आपके साथ जो पालक की रेसिपी शेयर करने वाली हूँ उसका तरीका एकदम नया है, अलग है, बहुत ही टेस्टी है। और एक बार अगर आपने इस पालक की रेसिपी को खा लिया तो आप बार-बार इसी तरीके से इसे बनाने वाले हैं, क्योंकि ये इतना ज़्यादा टेस्टी लगता है और बहुत ही माउथ मेल्टिंग होता है। और इसकी खास बात ये है कि ये बच्चे हो या बड़े सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आता है और जो पालक खाना पसंद नहीं करते वो भी इसे उंगलियां चाट चाट कर खाते हैं। तो इसलिए वीडियो को पूरा देखें और अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को फटाफट लाइक कर दें और अपने परिवार और दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें।
नमस्कार, मैं Anuradha Dubey momsmagic tastyfood में आपका स्वागत करती हूँ। अगर आपको आज की रेसिपी पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूलें और अगर चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। तो चलिए इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं।
तो इस रेसिपी को बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए पालक। और सर्दियों का सीजन शुरू हो चुका है तो काफ़ी हरी सब्जियां मार्केट में अच्छे से मिल जाती हैं। तो इस रेसिपी को बनाने के लिए हमें बिल्कुल हरा और फ्रेश पालक चाहिए, जिसे मैंने अच्छी तरीके से साफ करके धो लिया है। और पालक के साथ ही मैंने यहाँ पे लिया है एक गुंडी सेपू, जिसे कई जगह इसे सोवा के नाम से भी जानते हैं, और इसे भी मैंने अच्छी तरीके से साफ करके धो लिया है। और पालक और सेपू का कॉम्बिनेशन बहुत ही बेमिसाल होता है। हरी सब्जियां यहाँ पे कोई भी हो सेहत के लिए काफ़ी अच्छी होती है, क्योंकि हरी सब्जियों में आयरन, विटामिन और मिनरल्स की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, जो कि हमारी सेहत के लिए काफ़ी अच्छा होता है। और इस सीजन में हरी सब्जियां काफ़ी फ्रेश मिलती हैं। तो अब हम इन सब्जियों को बारीक बारीक काट लेंगे। तो सबसे पहले हम यहाँ पे काटेंगे सेपू। आप चाहें तो इसके आगे के हिस्से को काट कर निकाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे इसके आगे के पार्ट को यूज़ करूंगी, क्योंकि इसके आगे का पार्ट काफ़ी फ्लेवरफुल होता है। तो सारे सेपू को हमने काट लिया है। अब हम काटेंगे पालक। तो पालक का जो आगे का हिस्सा है उसे हम काट कर निकाल देंगे, क्योंकि हमें यहाँ पे इस रेसिपी में इसे यूज़ नहीं करना है। अब हम इस पालक के सॉफ्ट वाले हिस्से को बारीक बारीक काट लेंगे। यहाँ पे आपको इस रेसिपी में सारी कटिंग थोड़ी सी बारीक ही करनी है। तो पालक और सेपू को हमने यहाँ पे बारीक बारीक कट कर लिया है। इसे अब हम साइड में रख देंगे और चलते हैं हम इस रेसिपी को बनाने। तो इसके लिए हमने यहाँ पे गैस के ऊपर रखी एक कढ़ाई और इस कढ़ाई में हम डालेंगे करीब दो से तीन बड़े चम्मच देसी घी। आप चाहें तो इसे तेल में भी बना सकते हैं, लेकिन देसी घी में इसे बनाने से जो इसका स्वाद है बहुत ही ज़्यादा बढ़ जाता है। और आप यहाँ पे घी की क्वांटिटी अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। घी हमारा अच्छी तरीके से गर्म हो चुका है तो अब हम इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच शाही जीरा। आप चाहें तो यहाँ पे जीरा भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन इस रेसिपी को शाही जीरे के साथ ही बनाया जाता है। शाही जीरा डालने के बाद हम इसे एक बार चला देंगे। तो जीरा हमारा गोल्डन हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे Urad Dal ki Mangodi, जिसे कई जगह लोग इसे कोहड़ौरी के नाम से भी जानते हैं और इसे इसी सीजन में बनाया जाता है। और इसका वीडियो मैंने अपने चैनल पर पहले से ही अपलोड किया हुआ है। आप हमारे चैनल के ऊपर जाकर इसकी रेसिपी को देख सकते हैं। बहुत ज़्यादा फ्लेवरफुल होता है। अगर आपके पास सब्जी नहीं है तो आप इसकी भी सब्जी बनाकर खा सकते हैं। तो इस तरीके से तोड़कर हम इसे घी में डाल देंगे और इसे अच्छी तरीके से गोल्डन होने तक इसे भून लेंगे।
तो Mangodi हमारी यहाँ पे ब्राउन हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे एक चम्मच लहसुन, एक इंच डालेंगे हम इसमें बारीक कटा हुआ अदरक। दोनों को अच्छी तरीके से चलाते हुए हम इसे भूनेंगे। अदरक और लहसुन का कलर चेंज हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे चार से पांच इस तरीके से लंबी लंबी कटी हुई हरी मिर्च। आप यहाँ पे हरी मिर्च की जगह पे सूखी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं। और मिर्ची भी हमारी भुन चुकी है तो अब इसमें जाएगा एक बारीक कटा हुआ प्याज। अगर आप यहाँ पे प्याज लहसुन खाना पसंद नहीं करते हैं तो आप इसमें प्याज लहसुन को स्किप कर सकते हैं। प्याज को भी हमने अच्छी तरीके से भून लिया है और जो प्याज का कलर है वो गोल्डन हो चुका है। अब इसमें जाएगा दो बारीक कटा हुआ टमाटर। अगर आपको इस रेसिपी में डालने के लिए देसी टमाटर मिल जाए तो जो इस रेसिपी का स्वाद है और भी ज़्यादा बढ़ जाता है, क्योंकि देसी टमाटर खाने में थोड़ा सा खट्टा होता है, जिसकी वजह से इस रेसिपी का स्वाद और भी ज़्यादा बढ़ जाता है। अब हम इसमें डालेंगे स्वाद के अनुसार नमक, क्योंकि नमक डालने से जो हमारा टमाटर है वो जल्दी से पक जाएगा। और कढ़ाई के ऊपर लीड लगाकर हम इसे थोड़ी देर पकने देंगे और थोड़ी देर के बाद हम इसे एक बार चला देंगे। और आप यहाँ पे देख सकते हैं कि जो हमारा टमाटर है वो अच्छी तरीके से गल चुका है और जो टमाटर ने पानी छोड़ा था वो भी पूरी तरीके से ख़त्म हो चुका है। अब हम इसमें डालेंगे कुछ सूखे मसाले। तो इसमें जाएगा एक छोटा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा बड़ा चम्मच हम इसमें डालेंगे कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच हम इसमें डालेंगे धनिया पाउडर। मसाले को चलाते हुए हम इसे अच्छे से भून लेंगे। तो थोड़ी देर मसालों को भूनने के बाद जो हमारा मसाला है वो अच्छी तरीके से भून चुका है। और अब इसमें जाएगा जो हमने पालक और सेपू को काट कर रखा हुआ है, सारे पालक और सेपू को हम इसमें डाल देंगे। अब हम यहाँ पे गैस का फ्लेम हाई कर लेंगे और इसे हाई फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हम पालक को भूनेंगे। यहाँ पे आप एक बात का ध्यान रखें कि इस पालक को पकाने के लिए आपको पालक को ढककर बिल्कुल भी नहीं पकाना है। इसी तरीके से चलाते हुए आप इस पालक को भून लें और इस तरीके से भूनते भूनते जो आपका पालक है वो पूरी तरीके से पक जाता है। और यहाँ पे हमने पालक को अच्छी तरीके से भून लिया है और आप देख सकते हैं कि जो पालक का कलर है वो बिल्कुल हरा बना हुआ है, क्योंकि अगर आप पालक को ढककर पकाएंगे तो जो आपका पालक है वो बिल्कुल काला पड़ जाता है। तो अब हम इसमें डालेंगे उबली हुई दाल। तो यहाँ पे मैंने दाल को धोकर दो सीटी आने तक नमक और हल्दी डालकर उबाल लिया है। दाल पकाते समय यहाँ पे आप एक बात का ध्यान रखें कि दाल को पकाकर आप इसे बिल्कुल भी घोले ना। आपकी जो दाल है वो इस तरीके से थोड़ी सी खड़ी रहनी चाहिए, तब इस रेसिपी को बनाने और खाने का मजा आता है। तो मैंने यहाँ पे इसे बनाने के लिए तुअर दाल का यूज़ किया है। अगर आप चाहें तो यहाँ पे मूंग दाल या फिर चना दाल भी ले सकते हैं। दाल में हमारी उबाल आ जाए तो इसके लिए हम इसके ऊपर लगा देंगे ढक्कन। अगर आपको लग रहा है कि आपकी दाल बहुत ज़्यादा गाढ़ी है तो आप यहाँ पे आधा ग्लास गर्म पानी इसमें डाल सकते हैं। ठंडा पानी आप यहाँ पे इसमें बिल्कुल भी ना डालें, नहीं तो जो दाल का टेस्ट है वो बिल्कुल चेंज हो जाएगा।
तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारी दाल में अच्छी तरीके से उबाल आ चुका है और काफ़ी अच्छी दिख रही है हमारी दाल। तो एक बार हम इसे अच्छी तरीके से चला देंगे। अब हम इसमें डालेंगे गरम मसाला। गरम मसाला आप यहाँ पे किसी भी रेसिपी में लास्ट में डालें। इससे क्या होता है कि जो आपके गरम मसाले की खुशबू है वो बनी रहती है। दाल हमारी पक रही है, तब तक हम बना लेते हैं दाल का तड़का। तो तड़का बनाने के लिए हमने यहाँ पे लिया है तड़का पैन और इस तड़के पैन में हम डालेंगे दो बड़े चम्मच देसी घी और साथ ही में इसमें जाएगा एक छोटा चम्मच शाही जीरा। जीरे को हल्का सा ब्राउन होने देंगे, उसके बाद इसमें जाएगा एक छोटा चम्मच हींग। हींग डालने के बाद हम गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। इसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। आप यहाँ पे चाहें तो साबुत सूखी लाल मिर्च भी डाल सकते हैं इस तड़के में। तो तड़का हमारा बिल्कुल रेडी हो चुका है। तो अब हम इसे गरम गरम ही इस कढ़ाई के अंदर डाल देंगे। अब इसके ऊपर जाएगा बारीक कटा हुआ हरा धनिया। तो ये लीजिए बनकर तैयार हो गई बिल्कुल ढाबा restaurant style पालक की तड़के वाली दाल। आप इस पालक की दाल को पूरी पराठा, नान, जीरा राइस किसी के साथ भी सर्व कर सकते हैं। बहुत ही ज़्यादा फ्लेवरफुल और बहुत ही टेस्टी बनकर तैयार होती है। अगर आप इसे एक बार बनाएंगे तो आप इसे बार-बार बनाकर खाना पसंद करेंगे, इतनी ज़्यादा टेस्टी बनती है ये। और जो पालक खाना पसंद नहीं करते वो भी इस दाल को उंगलियां चाट चाट कर खाना पसंद करेंगे। और बच्चे हो या बड़े, ये सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आती है। और आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई करें और अगर आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आए तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको ये मेरी रेसिपी कैसी लगी। तो इस दाल को इस तरीके से गर्मा गर्म ही सर्व करें और इसे बनाने के बाद आपको किसी भी सब्जी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इस तरीके से आप नई नई रेसिपी को ट्राई करें और इसे अपने फैमिली के साथ इंजॉय करें।
अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो उस सब्सक्राइब के लाल बटन को दबाना ना भूलें, क्योंकि वो बिल्कुल फ्री है। और अगर आपको ये रेसिपी मेरी पसंद आई हो तो लाइक भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में।
प्लीज़ अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो लाइक, शेयर, कमेंट और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।